नमस्कार, अधिकार एक्सप्रेस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी। देश में शिक्षा के स्तर को बढ़ाने तथा रोजगार की समस्या को समाप्त करने के लिए सरकार कई तरह के प्रयास करती रहती है। सरकार शिक्षा में सुधार के लिए कई तरह की नई नई योजनाएं भी चलाती रहती है। इसके अतिरिक्त समय-समय पर शिक्षा जागरूकता अभियान भी चलाए जाते हैं ताकि अधिक से अधिक लोग शिक्षित हो सकें। इसके लिए योजनाओं को जिले स्तर पर लागू करने के लिए बेसिक शिक्षा अधिकारी, जबकि विकास खंड के स्तर पर खंड शिक्षा अधिकारी की नियुक्ति की गई है। जिस प्रकार से हर जिले में शिक्षा से संबंधित किसी भी प्रकार की कार्रवाई बेसिक शिक्षा अधिकारी के अंतर्गत की जाती है, ठीक उसी प्रकार से विकास खंड के स्तर पर खंड शिक्षा अधिकारी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हालांकि आप लोगों में से अधिकांश लोगों को पता ही होगा कि खंड शिक्षा अधिकारी यानी beo कौन होता है, उसके अधिकार एवं दायित्व क्या होते हैं और उसकी योग्यता क्या होती है। अब यदि आपको नहीं पता है तो कोई बात नहीं, चलिए हम आपको बताते हैं। चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि खंड शिक्षा अधिकारी कौन होता है। खंड शिक्षा अधिकारी कौन होता है इसको बताने से पहले हम आपको बता दें कि खंड शिक्षा अधिकारी को अंग्रेजी में ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर कहा जाता है। वह एक राजपत्रित अधिकारी होता है जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के अंतर्गत कार्य करता है, जबकि खंड स्तर पर खंड शिक्षा अधिकारी वरिष्ठ शिक्षा अधिकारी होता है। इसके अधीन निरीक्षक, कार्मिक एवं चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी कार्य करते हैं। हालांकि सामान्यतः एक विकास खंड में एक खंड शिक्षा अधिकारी की नियुक्ति की जाती है, लेकिन कई बार अधिकारियों की कमी के कारण खंड शिक्षा अधिकारी को एक से अधिक विकास खंडों में भी नियुक्त किया जाता है। खंड शिक्षा अधिकारी केंद्र सरकार या राज्य सरकार द्वारा शिक्षा को लेकर चलाई जाने वाली योजनाओं में जिला प्रशासन और स्कूल के बीच की कड़ी होता है। वह शिक्षा प्रशासन तथा विद्यालयों के बीच किए जाने वाले पूरे कार्यों की रूपरेखा तय करता है। वह खंड यानी ब्लॉक में शिक्षा स्तर की दर को बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा लाई गई किसी भी परियोजना को सुचारू रूप से संचालित करता है। हालांकि कुछ वर्षों की सेवा के पश्चात खंड शिक्षा अधिकारी को वरिष्ठता के आधार पर पदोन्नत करके बेसिक शिक्षा अधिकारी बना दिया जाता है। खंड शिक्षा अधिकारी को वेतनमान 9,300 से लेकर 34,800 और ग्रेड पे 4,800 रुपये महीना दिया जाता है। इसके अतिरिक्त कुछ भत्ते और सरकारी सेवाएं भी प्रदान की जाती हैं।
अब चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि खंड शिक्षा अधिकारी के अधिकार एवं दायित्व क्या होते हैं। खंड शिक्षा अधिकारी यानी beo खंड स्तर की शिक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी उठाने वाले सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होते हैं। वह खंड यानी ब्लॉक में जितने भी स्कूल या कॉलेज हैं, उन स्कूल व कॉलेज में अच्छी पढ़ाई हो रही है या नहीं, यह सुनिश्चित करते हैं। सरकार द्वारा लाई गई परियोजनाओं को स्कूल व कॉलेज में लागू करते हैं। खंड के सभी सरकारी स्कूल या कॉलेज के लिए किताबों तथा शिक्षकों की अच्छी व्यवस्था करते हैं। खंड के स्कूलों में प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन होने पर उसकी व्यवस्था करवाते हैं। ब्लॉक में शिक्षा से संबंधित परियोजना को गलत तरीके से इस्तेमाल करने तथा भ्रष्टाचार की जांच करते हैं। सभी स्कूलों को सरकार द्वारा लाई गई शिक्षा से संबंधित योजनाओं का लाभ दिलाने का कार्य करते हैं। वह अपने ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले सभी अध्यापकों, प्रधानाध्यापकों, जूनियर तथा प्राइमरी स्कूल की जांच करते हैं। यदि जांच में कोई कमी मिलती है तो उसमें सुधार भी करवाते हैं। अपने खंड में आने वाले सभी विद्यालयों का निरीक्षण करते हैं। किसी स्कूल में शिक्षा व्यवस्था में कमी पाए जाने पर जिला प्रशासन को सूचित करते हैं। अपने खंड के अंतर्गत आने वाले सभी स्कूलों को जो अभी मान्यता प्राप्त नहीं है, उन्हें मान्यता दिलाने के लिए उनकी रिपोर्ट बीएसओ के सामने प्रस्तुत करते हैं। बेहतर शिक्षा का संचालन तथा सरकार के द्वारा लागू की गई नई नई योजनाओं को क्रियान्वित करते हैं। अध्यापकों की वरिष्ठता सूची तैयार करते हैं तथा जनपद यानी जिला स्तर पर वरिष्ठता सूची तैयार करने में बीएसए की सहायता करते हैं। अधीनस्थ निरीक्षक व निरीक्षिकाओं के भ्रमण कार्यक्रम अनुमोदित करते हैं तथा इसके अनुसार अधिकारियों से कर्तव्य का पालन सुनिश्चित करते हैं। अपने क्षेत्र के अंतर्गत अनुशासनात्मक कार्रवाई हेतु बीएसए को प्रस्तावित करते हैं तथा यदि कोई वेतन कटौती करना होता है तो बीएसए की अनुमति प्राप्त करने के बाद अंतिम कार्रवाई करते हैं। वह शिक्षकों को कार्य का आकलन व मूल्यांकन भी करते हैं तथा इसकी रिपोर्ट जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को सौंपते हैं। इसके बाद ही बेहतर कार्य करने वाले शिक्षकों को चिन्हित कर उन्हें पदोन्नत किया जाता है। अधीनस्थ निरीक्षक वर्ग, कार्मिक एवं चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों के क्षेत्र पंचायत जिले के बाहर स्थानांतरण की संस्तुति करते हैं। अशासकीय अनुमति विद्यालयों के विभिन्न अनुदानों के लिए आवेदन पत्र और अतिपूर्ति प्रपत्रों की जांच के पश्चात उच्च अधिकारियों को प्रेषित करते हैं। विद्यालयों के लिए ब्लैक बोर्ड और अन्य सामग्री के अंतर्गत प्राप्त अनुदान से सामग्री उपलब्ध कराते हैं। छात्र संख्या के मानक के आधार पर अध्यापकों की पद स्थापना हेतु बीएसए को प्रस्ताव भेजते हैं।
अब यदि आप भी शिक्षा के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं और अपने ब्लॉक यानी खंड में अपने शिक्षा के स्तर को बढ़ाना चाहते हैं तो आपके पास इस पद के लिए निर्धारित कुछ योग्यताएं होनी चाहिए। जैसे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि खंड शिक्षा अधिकारी एक सिविल सेवा का पद होता है। इच्छुक आवेदक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर यूपीपीएससी beo भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस पद के लिए आवेदक के पास किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या बोर्ड से स्नातक एवं बीएड की डिग्री या किसी भी सरकारी प्रशिक्षण कॉलेज से एलटी का डिप्लोमा होना चाहिए। खंड शिक्षा अधिकारी के पद के लिए उत्तर प्रदेश में आवेदक की न्यूनतम आयु 21 वर्ष तथा अधिकतम आयु 40 वर्ष होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्ग के आवेदकों को आयु सीमा में छूट दी जाती है। हमें आशा है कि अब तक दी गई जानकारियों से आपको लाभ अवश्य हुआ होगा। जहां तक खंड शिक्षा अधिकारियों की भूमिका की बात है तो कुछ अधिकारी अपने दायित्वों का निर्वाह अच्छी तरीके से कर रहे हैं, लेकिन वहीं दूसरी ओर कई शिक्षकों का आरोप है कि खंड शिक्षा अधिकारी उन्हें परेशान करते हैं और शिक्षा से संबंधित योजनाओं में भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं, जिसका दुष्परिणाम उन्हें और छात्रों को भुगतना पड़ता है, जो उचित नहीं है। ऐसी स्थिति में हम तो यही कहेंगे कि जिले के बेसिक शिक्षा अधिकारी का यह कर्तव्य है कि वह इस प्रकार की घटनाओं का संज्ञान लें और दोषी खंड शिक्षा अधिकारियों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई करें, जिससे आगे से फिर ऐसी घटनाएं ना हो। अब यदि आपके मन में इस विषय से जुड़ा कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद।